देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में मानसून ने दस्तक दे दी है, लेकिन तेज बारिश ने यहां एक बार फिर कहर मचा दिया है। बता दें कि भारी बारिश के चलते मुंबई में तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है, जिस वजह से कई लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा है। दरअसल मुंबई के मलाड वेस्ट इलाके में बीती रात करीब 11 बजे चार मंजिला रिहायशी इमारत ढह गई, जिस हादसे में 11 लोगों की मौत हो गई और कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जबकि कई लोगों के मलबे के नीचे दबे होने की आशंका जताई जा रही है, जिन्हें बाहर निकालने का काम जारी है। वहीं इस घटना की जानकारी देते हुए BMC के अधिकारी ने बताया कि यह हादसा बुधवार रात 11 बजे मलवनी इलाके के न्यू कलेक्टर कंपाउंड में हुआ है, जहां भारी बारिश की वजह से इमारत ढह गई और जिसकी वजह से इसके पास बनी तीन मंजिला इमारत भी हिल गई। वहीं घटना की सूचना मिलते ही घटना स्थल पर पहुंचे दमकल विभाग और अन्य एजेंसियों के कर्मियों ने तुरंत ही राहत और बचाव का काम शुरू किया। साथ ही अधिकारी ने बताया कि इस हादसे में आठ बच्चों और तीन वयस्क लोगों की मौत हुई है, जिनकी पहचान कर ली गई है। वहीं घायल हुए अन्य सात लोगों में से एक की हालत नाजुक बताई जा रही है, जिनका इलाज नजदीकी अस्पताल में जारी है। बता दें कि महानगर मुंबई में भयानक बारिश से आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, जिसके चलते महानगर के कई जगहों पर पानी भर गया है, जिसका साफ असर ट्रैफिक व्यवस्था पर देखने को मिल रहा है। वहीं जलभराव की वजह से लोगों का जरूरत के काम के लिए घर से बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया है। साथ ही नालों की सफाई न होने से कई बस्तियों में जलभराव हो रहा है। एक तरफ कोरोना और दूसरी तरफ बारिश की मार झेल रहे लोग आखिर करे भी तो क्या। वहीं मानसून के शुरुआत में ही महानगर की ऐसी स्थिति देख कांग्रेस नेता संजय निरुपम ने BMC पर निशाना साधा है। उन्होंने मुंबई की एक वीडियो शेयर करते हुए ट्वीट कर कहा कि मुंबई बारिश की आगोश में है, हर तरफ अंधेरा, अंधेरी सबवे ने मिलन सबवे को पछाड़ दिया है। किंग सर्कल और माटुंगा तैर रहे हैं, सौ करोड़ खर्च करके पता नहीं कहां का नाला साफ किया। हैशटैग BMC ने। मालूम हो कि महाराष्ट्र को इस समय शिवसेना, राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस के गठबंधन वाली सरकार चला रही है। ऐसे में देखा जाए तो एक समय शिवसेना में रह चुके निरुपम ने अपनी ही पूर्व पार्टी पर आरोप लगाया है। बहरहाल मुंबई के हालातों की बात करें तो मौसम विज्ञान विभाग की ओर से यहां 48 घंटे में मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश की आशंका जताई है। ऐसे में महानगर के क्या हालात होंगे, इसकी कल्पना करना भी मुश्किल है।